हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल PKCLASSES92 में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वह है REASONING के टेस्ट नंबर 15 की answerkey है। इसके पहले हमने 14 टेस्ट पेपर कंप्लीट कर लिया है REASONING में, जीएस में भी हमने 11 टेस्ट पेपर कंप्लीट कर लिया है, हिंदी के भी टेस्ट पेपर शुरू हो चुके हैं, उनके भी 2 टेस्ट पेपर हमने कंप्लीट कर लिया है। इन सभी टेस्ट पेपर की पीडीएफ आपको telegram channal पर मिल जाएगी। PKCLASSES92 के नाम से सर्च करेंगे, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइए और सभी पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। किसी प्रकार के डाउट है, किसी प्रकार की समस्या आती है तो आप मुझे हेल्पलाइन नंबर है व्हाट्सअप कर सकते हैं, वहाँ से मैं जो भी क्वेरी होगी आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो आइए आज का जो सेशन हमारा REASONING के टेस्ट नंबर 15 के उन पर डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा पहला है जो आज का, वो यहाँ पे दिया है कि डायरेक्शन दिया है दोस्तों यहाँ पे कि 1 से लेकर के 4 तक के क्वेश्चन के लिए, यानी कि जो 1 से लेकर के 4 तक क्वेश्चन होंगे वो उसके लिए डायरेक्शन यहाँ पे दिया हुआ है कि select the related word letter number from the given alternative. दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द अक्षर संख्या को चुनिए। तो जैसे पहला क्वेश्चन दिया है कि एंशिएंट यानी कि प्राचीन, प्राचीन का फिर यहाँ पे दिया है मॉडर्न यानी कि आधुनिक। देखिए इसका विपरीत है यानी कि अपोजिट है, यानी कि जैसे एंशिएंट प्राचीन है तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मॉडर्न बोलते हैं यानी कि आधुनिक बोलते हैं। तो उसी तरह से यूजुअली यानी कि प्रायः का जो अपोजिट हो जाएगा, विपरीत हो जाएगा, वो हो जाएगा सम टाइम यानी कि कभी कभार। क्या हो जाएगा, सम टाइम हो जाएगा, कभी कभार। तो यहाँ पे हमारा डी नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है कि प्रगट, अपीयर, सीक्रेट यानी कि गोपनीय, कैंडिड यानी कि स्पष्टवादी। तो यहाँ पर भी दोस्तों अपोजिट का ही रूल लग रहा है। जैसे अपीयर यानी कि प्रकट करना, तो उसको क्या होता है, जैसे गोपनीय, कोई चीज़ गोपनीय है तो उसको हमने क्या किया, प्रकट कर दिया, अपीयर कर दिया। तो उसी तरह से स्पष्टवादी का मतलब होता है लेयर यानी कि झूठा। यहाँ पे बी नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा, झूठा यानी कि B number answer. Next question हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर तीसरा है अधित्याग, सिंहासन, त्याग पत्र। तो दोस्तों जब हम अधित्याग किसका करते हैं, सिंहासन का अधित्याग किया जाता है। अधित्याग जो होता है वो सिंहासन का किया जाता है। उसी तरह से त्यागपत्र जो दिया जाता है ये किसका दिया जाता है, पोस्ट, यानी कि किसी पद से हम क्या करते हैं, अपना त्यागपत्र दे देते हैं। तो यहाँ पर भी आंसर हमारा जो फॉलो करेगा वो डी नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर अगला हमारा नेक्स्ट नंबर है 5279। दोस्तों यहाँ पे देखिए 5 का स्क्वायर अगर हम कर दें तो यहाँ पर हो जाएगा 25 और उसमें 2 जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। उसी तरह से हमें क्या करना है, 9 का स्क्वायर कर देना है, तो 9 का स्क्वायर करेंगे 81 हो जाएगा और प्लस हमें 2 कर देना है तो कितना आ जाएगा, 83 हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो आंसर बनेगा वो हो जाएगा हमारा ए नंबर आंसर हो जाएगा 83 हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन अगला है नेक्स्ट नंबर, यहाँ पे 5 से 8 तक की क्वेश्चन के लिए निर्देश दिया गया है, यानी कि दिए गए विकल्पों में से विषम को चुनिए, यानी कि find the odd one out from the given alternative. तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, पहला, तीसरा और चौथा, ये तीनों के तीनों क्या है, एक मीनिंगफुल वर्ड है, जो कि हमारा बी नंबर जो ऑप्शन है ये मीनिंगफुल वर्ड नहीं बन रहा है, इसमें कोई भी इससे मीनिंगफुल वर्ड नहीं बन रहा है, नहीं कि इसका कोई मतलब नहीं बन रहा है, इसलिए आंसर जो हमारा हो जाएगा वो बी नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है रोना, सोना, सुखाना और नहाना। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ रोना जो शब्द है, यहाँ पर आंसर हमारा होगा रोना। क्यों होगा? क्योंकि सोना, सुखाना और नहाना ये हमारे दैनिक जीवन में के कार्य हैं। क्या है? दैनिक जीवन के कार्य हैं। रोना हमारे दैनिक जीवन का काम नहीं है। हम रोज हमेशा रोते रोते तो है नहीं, है ना। तो यहाँ पर रोना जो है वो दैनिक जीवन का काम कार्य नहीं है, इसलिए सोना क्या है? दैनिक जीवन का कार्य है। सुखाना भी दैनिक जीवन का कार्य है। नहाना भी क्या है? ये हमारे दैनिक जीवन के कार्य है, यानी कि रेगुलर हम इस काम को करते रहते हैं। लेकिन रोना ये जो हमारे दैनिक जीवन में शामिल नहीं है, इसलिए आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ए नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अगला हमारा मुट्ठी भींचना, ठीक है, क्लेंच, फिंगर पिकिंग यानी कि अंगुली उठाना, उसके बाद है पेशियां तानना, फिर है चेहरा सौम्य रखना। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए जो पहला है ए नंबर, बी नंबर और सी नंबर, ये तीनों के तीनों क्या हैं, एक जो है उत्तेजना की भाव प्रकट कर रहा है, यानी कि उत्तेजना मतलब क्या है, आक्रोशित हो जाना, मतलब ज़्यादा गुस्सा हो जाना, इस तरह से, इस तरह की भाव प्रकट हो रहा है। जैसे जब हम जब भी हम ये सब चीज़ें काम, जैसे मुट्ठी भींचना होता है, उंगली उठाना, तो ये सब क्या है, एक गुस्से की भाव प्रकट कर रहा है, यानी कि उत्तेजित उत्तेजित कर रहा है किसी चीज़ को, है ना। लेकिन चेहरा सौम्य रखना यह जो है क्या है, अलग हो जाएगा, क्योंकि यह जो है ये उत्तेजना को नहीं व्यक्त करता है। ठीक है, यहाँ पर डी नंबर हमारा आंसर फॉलो करेगा, फेस सौम्य रखना। ठीक है, तो डी नंबर आंसर यहाँ पे फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर आठवां है, इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा लघु रूप। क्या हो जाएगा? लघु रूप, यानी कि छोट शॉर्ट फॉर्म हो जाएगा। तो यहाँ पे ए नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला है, नेक्स्ट नंबर, ये श्रृंखला है, सीरीज के क्वेश्चन है। दी गई श्रृंखलाओं में, संख्याओं की श्रृंखला में एक संख्या गलत दी गई है, तो हमें क्या करना है, रॉन्ग नंबर जो है उसी को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो गलत संख्या का पता लगाइए। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दो, नौ, बत्तीस, एक सौ पाँच, चार सौ छत्तीस, इक्कीस पंचानवे और तेरह एक सौ बयासी दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें गलत फाइंड आउट करना है, तो दो, नौ, बत्तीस, one zero five, four three six, two one nine five और लास्ट में है वन थ्री वन एट टू। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, पहले देखिए दो का हमने क्या किया है, पहले मल्टीप्लाई किया एक से, दो का मल्टीप्लाई हमने किसमें किया, एक से, फिर हमने क्या किया, प्लस कर दिया, फिर हमने क्या क्या किया, टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स, क्या कर दिया हमने, सॉरी वन मल्टीप्लाई बाई सेवन, क्या हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई बाई सेवन हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई बाई सेवन हो जाएगा। जैसे दो एकम दो हो जाएगा और सात एकम सात, तो सात और दो ने कितने हो गए, नौ हो गए। फिर आगे भी हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है किससे, दो से, तो नौ दूनी कितना हो जाएगा, अट्ठारह, और यहाँ पर प्लस करेंगे, फिर हमें प्लस करना है किससे, टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स यानी कि बारह, कितना करेंगे, बारह, तो अट्ठारह और बारह कितना हो जाएगा यहाँ पर, तीस हो जाएगा, जो कि यहाँ पर लिखा गया है बत्तीस, तो यहाँ होना चाहिए था कितना, तीस होना चाहिए था, तो जो कि यहाँ पे बत्तीस लिखा हुआ है, तो आंसर जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा डी नंबर, यानी कि बत्तीस क्या है वो गलत है। ठीक है, अब अगली संख्या पर अप्लाई करके देख लेते हैं। मल्टीप्लाई करना है तीन से और हमें प्लस कर देना है थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव, यानी कि पहले 30 का मल्टीप्लाई करेंगे 3 में तो 90 हो जाएगा और इसमें हमें जोड़ देना है 15 तो कितना आ जाएगा 105 हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा 105 हो जाएगा। आगे के अगर हम पैटर्न फॉलो करें तो आगे के पैटर्न में हमें मल्टीप्लाई करना है 4 से और प्लस कर देना है 4 मल्टीप्लाई बाई 4, यानी कि यहाँ पर हमें 4 मल्टीप्लाई बाई 4 हो जाएगा। फिर आगे नंबर पे है अगर अगला नंबर है, यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे 5 से और प्लस कर देंगे 5 मल्टीप्लाई बाई 3। फिर नेक्स्ट नंबर पर अप्लाई कर देंगे मल्टीप्लाई 6 से और प्लस कर देंगे 6 मल्टीप्लाई बाई 2, 6 मल्टीप्लाई बाई 2 हो जाएगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर जो रूल लग रहा है वो ये फॉलो करेगा। तो आंसर जो हो जाएगा हमारा हो जाएगा डी नंबर, यानी कि यहाँ पे 32 जो है ये गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 10वां है, 4, 2.5, 3.5, 6.5, 15.5, 41.25 और 126.75, यानी कि 126.75 हो जाएगा। ठीक है, ये हमारी सीरीज गिवन है यहाँ पर। अब यहाँ पे देखिए दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है। पहले हमने मल्टीप्लाई कर दिया 1/2 से और प्लस हमने कर दिया 1/2, फिर हमने 2.5 को मल्टीप्लाई कर दिया 1 से और प्लस 1 कर दिया, फिर हमने मल्टीप्लाई कर दिया किससे, मल्टीप्लाई 3.2 से और फिर हमने प्लस कर दिया 3/2 से, फिर हमने मल्टीप्लाई कर दिया 2 से और प्लस कर दिया 2, फिर आगे हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, 5.2 से और प्लस कर देना है 5.2 और आगे मल्टीप्लाई करना है 3 से और प्लस हमें 3 कर देना है। तो जो आंसर यहाँ पर होगा दोस्तों वो जाएगा हमारा 6.5 हो जाएगा। ये जो कि गलत है, यहाँ पर 6.5 नहीं होगा। जब हम 3.5 में 3/2 से मल्टीप्लाई करेंगे और प्लस इसमें 3/2 ऐड करेंगे तो यहाँ पर 6.5 नहीं आएगा, तो इसलिए आंसर जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा 6.5, ये हमारा गलत हो जाएगा। ठीक है, ये रॉन्ग हो जाएगा। क्वेश्चन अगला है जेड एक्स वी, देन उसके बाद है टी आर पी, फिर है एन एल जे और क्वेश्चन मार्क। तो जेड होता है 26 नंबर पर, टी होता है 20 नंबर पर, तो माइनस छः कर दिया। फिर टी 20 नंबर पर होता है और एन जो होता है वो 14 नंबर पर होता है, माइनस सिक्स कर दिया। अब 14 से अगर हम माइनस छः करेंगे तो आ जाएगा 8 और 8 पे आ जाएगा एच आ जाएगा। ठीक है, एक्स होता है 24 नंबर पर, माइनस छः करेंगे तो 18 हो जाएगा, 18 से माइनस छः करेंगे तो 12 हो जाएगा और 12 से माइनस छः करेंगे तो 6 आ जाएगा और 6 पे होता है एफ होता है। तो एच एफ यानी कि डी नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा, आगे हमें चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, यानी कि हमारा आंसर जो हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन अगला है 12 नंबर, निम्नलिखित शब्दों को सार्थक क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पे हमें क्या है, मेटल धातु, प्रोसेस प्रक्रिया, रॉ मटेरियल कच्ची धातु, प्योरीफाई यानी कि शुद्ध करना, एलॉय यानी कि मिश्र धातु। तो दोस्तों सबसे पहले जो चीज़ें आएंगी वो आ जाएंगी रॉ मटेरियल यानी कि कच्ची धातु आ जाएगी, यानी कि तीसरा नंबर। कच्ची धातु को जब हम कच्ची धातु हो गई रॉ मटेरियल, उसके बाद आ जाएगा हमारा प्रोसेस होगा। क्या होगा, प्रोसेस होगा यानी कि प्रक्रिया होगी, यानी कि दूसरा नंबर।
उसके बाद प्रोसेस के बाद फिर क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा प्योरीफाई करना, यानी कि शुद्ध करना, यानी कि फोर्थ नंबर, ठीक है। उसके बाद क्या बनेगा, मेटल बनेगा, यानी कि एक धातु बनेगी, यानी कि एक नंबर, और लास्ट में हो जाएगा मिश्र धातु, यानी कि एलॉय हो जाएगा, ये फाइव नंबर। तो यानी कि three two four one five answer हो जाएगा हमारा B number, three two four one five, यहाँ पे बी नंबर आंसर हमारा फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, एक शहर की आबादी प्रत्येक सात वर्ष में दोगुनी हो जाती है। यदि दो हज़ार नौ में, यदि दो हज़ार नौ में आबादी कितनी थी, बारह चार सौ तिरासी, तो किस वर्ष तक आबादी उनचास हजार नौ सौ बत्तीस हो जाएगी? तो दोस्तों यहाँ पे सात वर्ष बाद यानी कि दो हज़ार सात अगर जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा दो हज़ार सोलह। अब दो हज़ार सोलह में अगर हम बात करें तो इसका डबल हो रहा है, तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस हज़ार आठ सौ है ना, चौबीस हज़ार नौ सौ के आसपास बनेगी, मान लेते हैं चौबीस हज़ार, पच्चीस हज़ार मान लेते हैं, ठीक है, हम पच्चीस हज़ार मान लेते हैं अप्रॉक्सीमेट में, हमें एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बतानी ना, हमें बताना कि कब ये उनचास हज़ार नौ सौ बत्तीस हो जाएगी, ठीक है। अब दो हज़ार सोलह में कितना हो गया, पच्चीस हज़ार के आसपास हो गया। अब इसमें फिर से हमें सात जोड़ दीजिए, और जब इसमें सात जोड़ेंगे तो हो जाएगा दो हज़ार तेईस, कितना हो जाएगा दो हज़ार तेईस। अब दो हज़ार तेईस में कितना हो जाएगा, ये पचास हज़ार के समथिंग हो जाएगा, कितना हो जाएगा पचास हज़ार के आसपास हो जाएगा। मैंने लगभग में लिया है, यानी कि दो हज़ार तेईस नहीं होगा, दो हज़ार तेईस के बाद हो जाएगा, यानी कि दो हज़ार तेईस के बाद होगा और दो हज़ार तीस के बीच में, तो आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा हमारा दो हज़ार तीस हो जाएगा आंसर, ठीक है। क्या है दो हज़ार तीस यहाँ पर आंसर हो जाएगा, सी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अगला है, एक समूह में समान संख्या में गाय और चरवाहे हैं, टांगों की संख्या सिरों की संख्या के चार गुने से अट्ठाईस कम है, तो चरवाहे चरवाहों की संख्या ज्ञात करें। तो चरवाहों की संख्या जो होगी वो क्या हो जाएगी, तो दोस्तों यहाँ पे फोर्टीन हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, यहाँ पर चरवाहों की संख्या हो जाएगी, ठीक है। हमने यहाँ पर सोल्यूशन दे रखा है, आप इस सोल्यूशन को यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अगला है कि निम्न में से कौन सा आरेख असामाजिक तत्व, पॉकेट मार और ब्लैक मेलर के बीच सही संबंध को दर्शाता है। तो दोस्तों सबसे पहले जो आ जाएगा वो हो जाएगा असामाजिक तत्व हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा हमारा एंटी सोशल एलिमेंट हो जाएगा, ठीक है, यानी कि एंटी सोशल वर्क हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, सोशल एलिमेंट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हो जाएगा पॉकेट मार और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा ये ब्लैक मेलर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर जो हमारा फॉलो करेगा वो डी नंबर आंसर यहाँ पर फॉलो करेगा। क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा है A B A B B, फिर से यहाँ पर बी ए ए और फिर यहाँ पर है ए और डैश लगा है, फिर बी ए बी, फिर डैश लगा है ए बी ए। दोस्तों किस कुछ पीडीएफ में जो मैंने पीडीएफ अभी अपडेट कर दिया मैंने पीडीएफ को, कुछ पीडीएफ है यहाँ पर हमने डी बी की जगह पर डी हो गया है, तो आप इसको बी कर सकते हैं। आ, जिनके पास भी अगर ये पीडीएफ होगी पुरानी पीडीएफ, तो उसमें यहाँ पर बी की जगह डी की जगह पर यहाँ पर बी कर लीजिएगा, तो आपकी सीरीज सही हो जाएगी। थोड़ा सा यहाँ पर फॉल्ट था टाइपिंग में।
तो यहाँ पे देखिए जो सीरीज है वो है ए डबल बी, उसके बाद फिर यहाँ पे डैश है बी डबल ए, फिर डैश है ए डैश, फिर B A B dash A B है। तो यहाँ पे मैं क्या करना है, पहले चार चार के ग्रुप में इसको अलग कर लेते हैं। मैंने पहले भी बता रखा है इसको, और इस पर मैंने एक वीडियो भी बना रखी है, जिनको डाउट है वो जाकर वो वीडियो वीडियो देखें, स्पेशल मैंने इसी टॉपिक पर बनाया है, तो सारे कॉन्सेप्ट आपके वहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। तो एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन चार, फिर एक दो तीन चार, फिर हमने एक दो तीन चार पर यहाँ पर हमने अलग कर दिया। तो देखिए ए डबल बी ए, फिर बी डबल ए बी, फिर ए डबल बी ए, फिर बी डबल ए बी हो जाएगा। तो आंसर यहाँ पर हमने फिल कर दिया ए, फिर बी, फिर बी और ए, तो यानी कि A double B A answer हो जाएगा। यहाँ पे ए नंबर यहाँ पर आंसर हमारा फॉलो करेगा, ए नंबर आंसर। क्वेश्चन नंबर अगला है, यहाँ पर देखिए हमें दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या में ज्ञात करना है, यानी कि फाइंड आउट करनी है जो यहाँ पर क्या है, हिडन नंबर है ना, मिसिंग नंबर जो है उसे चेक करना है। तो देखिए पहले एट और नाइन है, प्लस यहाँ पर थ्री है और बराबर यहाँ पर कितना लिखा गया है, पचास लिखा गया है। ठीक है, सबसे पहले करना क्या है, एट और नाइन, एट और नाइन को क्या करना है, हमें जोड़ देना है। एट और नाइन को हमने क्या किया, जोड़ दिया। फिर हमें मल्टीप्लाई कर देना है थ्री से, यानी कि जो थ्री है इसे मल्टीप्लाई कर देना है। आठ आठ सोलह और एक सत्रह, सत्रह और तीन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह तीन इक्यावन, और जो संख्या आएगी उसमें एक घटा देना है, यानी कि आ जाएगा हमारा पचास। ठीक है, तो सेम अगले में भी वही अप्लाई कर देना है, लास्ट में हमारा है, यानी कि फाइव प्लस फोर और फाइव प्लस फोर हो गया, और मल्टीप्लाई किससे करना है, छः से। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पाँच और चार कितना हो जाएगा, नौ, और नौ और यहाँ पर हो जाएगा हमारा छः। ठीक है, पाँच और चार कितना हो जाएगा, नौ, और नौ और गुणे कितना करना है, छः, तो कितना हो जाएगा, नौ छः चौवन आ गया। इसमें से एक घटा देना है तो कितना आ जाएगा, फिफ्टी थ्री, यानी कि तिरपन यहाँ पर आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिफ्टी थ्री यहाँ पे आंसर हो जाएगा। यानी कि जो पहली संख्या है, पहले जो दो संख्या दिख रही है उसको हमें क्या करना है, दोनों को जोड़ देना है, और जोड़ने के बाद जो संख्या है उसे हमें मल्टीप्लाई कर देना है, और मल्टीप्लाई करने के बाद एक हमें क्या करना है, घटा देना है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा fifty three, A number answer follow करेगा। क्वेश्चन अगला है eight plus four minus seven, eight plus four minus seven, यानी कि पहले क्या करना है, आठ चौक बत्तीस, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ चौक बत्तीस और बत्तीस और प्लस सात हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन। फिर यहाँ पर देखिए दोनों को सात दूनी चौदह और चौदह और छः कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, यानी कि फिर जोड़ देना है। फिर यहाँ पर छः और पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह, और ग्यारह और सात को हमें क्या करना है, ग्यारह और सात जब जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, अठारह, यानी कि ग्यारह और सात हम जो छः पाँच कितना हो जाएगा, ग्यारह, और ग्यारह और यहाँ पर हमें क्या करना है, सात को जोड़ देना है, तो ग्यारह और सात कितना हो जाएगा हमारा, अठारह हो जाएगा, है ना। तो आंसर जो हमारा हो जाएगा, क्या ये फॉलो कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, हमने उल्टा कर दिया थोड़ा सा। देखिए छः पच्चीस यहाँ पर तीस हो जाएगा, हमने मल्टीप्लाई करना था ना, तो सात दूनी चौदह, चौदह और छः कितना हो जाएगा, बीस, तो यहाँ पर भी हमें जोड़ना नहीं था, मल्टीप्लाई करना था, तो छः पच्चीस कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और तीस और सात कितना हो जाएगा, सैंतीस। तो आंसर हमारा हो जाएगा वो डी नंबर आंसर फॉलो करेगा, यानी कि आठ गुणे चार और प्लस सात, ठीक है, थर्टी नाइन। फिर से सात गुणे दो और प्लस छः तो बीस, तो उसी तरह से यहाँ पर हो जाएगा छः गुणे पाँच और प्लस सात, तो छः पच्चीस तीस और सात सैंतीस, यानी कि थर्टी सेवन। तो आंसर हमारा हो जाएगा डी नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन अगला है, शाम को गौरव ने एक पुल देखा, यानी कि शाम का समय है तो शाम के समय में आप ध्यान रखिएगा जो सूरज होता है वो हमेशा पश्चिम दिशा में होता है। कहाँ पर होता है? पश्चिम दिशा में होता है, यानी कि वेस्ट डायरेक्शन में। ये ईस्ट हो जाएगा, ये नॉर्थ हो जाएगा, ये साउथ हो जाएगा, ठीक है। शाम को गौरव ने एक पुल देखा, यदि उस समय पुल की परछाई, यदि उस समय पुल की परछाई उसके दाहिने बन रही है, किसके? गौरव के दाहिने बन रही है। तो मान लीजिए गौरव ये खड़े हैं, ये गौरव खड़े हैं और गौरव की, और यहाँ पर एक पुल है और जो पुल की साइडो बन रही है वो इस साइड बन रही है, जो पुल की साइडो है वो इस साइड बन रही है, दाहिने बनते हैं। तो गौरव अगर उत्तर दिशा में देखेंगे, नॉर्थ में देखेंगे, तभी ये इनका राइट होगा और ये लेफ्ट हो जाएगा। तो यानी कि राइट दाहिने का मतलब होता है राइट, है ना, राइट हैंड। तो ज्ञात करें कि गौरव का मुख किस दिशा में है, तो गौरव कहाँ देखेंगे? उत्तर की ओर, यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। बी नंबर यहाँ पे आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन अगला है कि इकतीस छात्रों की कक्षा में अजय सत्रहवें स्थान पर है, अंत में उसकी स्थिति बताइए। Ajay rank seventeen in a class of thirty one student, what is his rank from the last. तो यहाँ पे देखिए थर्ड इकतीस छात्रों की कक्षा में अजय सत्रहवें स्थान पर है और अंत से उनकी स्थिति बतानी है, तो अंतिम से उनकी स्थिति जो हो जाएगी वो हो जाएगी कितनी? पंद्रह हो जाएगी। क्या हो जाएगी? पंद्रह हो जाएगी आंसर, ठीक है। यानी कि हमें क्या कहाँ से बताना है, हमें लास्ट से बताना है, यानी कि बॉटम से बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों बॉटम इज इक्वल हो जाएगा total plus one minus top, ये फॉर्मूला लगेगा। तो बॉटम यानी कि टोटल कितने हैं? इकतीस हैं, और उसमें एक जोड़ देना और माइनस कर देना टॉप से कितना? सत्रह। तो हमें क्या करना है यहाँ पर बत्तीस में से घटा देना कितना? सत्रह, और जब बत्तीस से सत्रह घटाएंगे तो आंसर कितना आ जाएगा? पंद्रह आ जाएगा। इस तरह से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। क्वेश्चन अगला है, सभी कप प्लेट हैं, यानी कि जो सभी कप हैं वो क्या हैं? वो प्लेट हैं। तो हमारा डायग्राम जो बनेगा ऐसे बन जाएगा। कोई भी प्लेट दुकान नहीं, यानी कि कोई भी प्लेट जो है वो शॉप नहीं है, दुकान नहीं है, तो यहाँ पर आ जाएगा दुकान। कह रहा है कि कोई कप दुकान नहीं है, क्या कह रहा है यहाँ पर? कंक्लूजन है कि कोई कप दुकान नहीं है, तो हाँ कोई भी कप दुकान नहीं, यानी कि पहला नंबर जो हमारा है वो फॉलो करेगा, ठीक है, यानी कि फर्स्ट नंबर जो आंसर होगा वो फॉलो करेगा हमारा, ठीक है। इसका कह रहा है कि कोई दुकान प्लेट नहीं है, कोई भी जो दुकान है शॉप है वो प्लेट नहीं है। हाँ ये भी सही है क्योंकि प्लेट और दुकान के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है, तो इसलिए ये भी सही हो जाएगा। तो आंसर यहाँ पर जो हो जाएगा वो सी नंबर हो जाएगा। दोनों कंक्लूजन यानी कि निष्कर्ष जो है फॉलो करेगा, यानी कि बोथ कंक्लूजन फॉलो हो जाएगा, सी नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन अगला है कि क्या चिड़ियाघरों को बंद किया जाना चाहिए? यह है एक स्टेटमेंट दिया गया है। उसका आर्गुमेंट है, आर्गुमेंट दिया कि हाँ जानवरों को कैद करना एक अपराध है, ठीक है।
दूसरा दिया है कि no it is fine if some animal are kept in captivity for sake of entertainment. नहीं, मनोरंजन के लिए अगर जानवरों को कैद में रखना, रखा जाता है तो यह ठीक नहीं है। तो यहाँ पे हमें आर्गुमेंट बताना है और आर्गुमेंट हमें जो स्टेटमेंट में दिया गया है उसी पे आधार पर हमें आर्गुमेंट भी हमारा होना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो सिर्फ पहला फॉलो कर रहा है कि हाँ जानवरों को कैद करना एक अपराध है, हमें जानवरों को कैद नहीं करना चाहिए, यानी कि हमें अपने मनोरंजन के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए हमें किसी दूसरे प्राणी को दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पे आंसर जो हमारा फॉलो करेगा वो पहला ही फॉलो करेगा, दूसरा गलत है, यानी कि ए नंबर यहाँ पर फॉलो करेगा, only, if only argument first is strong, यानी कि यदि केवल तर्क फर्स्ट मजबूत है तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ए नंबर आंसर फॉलो करेगा। क्वेश्चन अगला है नेक्स्ट नंबर, एफ क्यू के पुत्र का पिता है। जो एफ है वो क्यू के, जो एफ है क्यू के पुत्र का पिता है, ठीक है। आगे कह रहा है कि एम पी का चाचा है तथा एन क्यू का भाई है, एन का एम से क्या संबंध है। तो यहाँ पे जो आंसर जो बनेगा, पहले हम एक बार डायग्राम बनाने की कोशिश करते हैं, डायग्राम कैसे बनेगा मैं बता देता हूँ आपको। जो एफ है वो क्यू के पुत्र के, यानी कि क्यू के पुत्र का पिता है, जो एफ है वो क्यू के पुत्र का पिता है, ठीक है। तो क्यू का एक पुत्र है और उनका पिता कौन है, एफ है, ठीक है। यहां पर हो जाएगा एफ हो जाएगा, ठीक है। क्यू के पुत्र का पिता कौन है, एफ जो है वो क्यू के पुत्र का पिता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा यहां पर हो जाएगा क्यू का एक पुत्र है, ठीक है, उन पुत्र का पिता कौन है, <clears throat> एफ है। इसका मतलब अगर ये पिता है तो ये कौन हो जाएंगी, माता हो जाएंगे, ठीक है, इनका ये पुत्र होगा। एम जो है वो पी का चाचा है, जो एम है वो पी का चाचा है, मतलब एम जो है वो पी का चाचा है। तो हम अभी इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है तो हम यहाँ पर बना देंगे एम वो पी का चाचा है, यानी कि यहाँ पी के कोई पिता होंगे और उनके कोई भाई कौन है, एम है। एन क्यू का भाई है, एन किसका भाई है, एन जो है वो क्यू का भाई है, ठीक है। तो एन का एम से क्या संबंध है, तो एन यहाँ पर और एम यहाँ पर, इनके बीच में कहीं कोई रिलेशन नहीं, तो इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर, डाटा अपर्याप्त है, ठीक है। तो डी नंबर आंसर हो जाएगा, यहाँ पे हम फॉलो नहीं कर सकते, बता नहीं सकते। क्वेश्चन अगला है कि चिन्हों का सही क्रम ज्ञात करें। तो दोस्तों यहाँ पे जो चिन्हों का सही क्रम है ये बोर्ड मास रूल पर लगता है और हमें इसे फाइंड आउट करना है। तो आंसर हमारा जो होगा वो बी नंबर हो जाएगा। अगर हम इस फॉर्मेट अप्लाई कर देंगे, यानी कि सोलह माइनस आठ और बागे एक और बराबर यहाँ पर आठ हो जाएगा, तो ये आंसर हमारा फॉलो करेगा, ठीक है। बी नंबर आंसर ये सेटिस्फाई हो जाएगा। क्वेश्चन अगला है कि दिए गए प्रश्न में निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है। तो दोस्तों दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके जो बनाया जा सकता है वह हमारा हो जाएगा बनाया जा सकता है, ये बोला गया, इसलिए आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए नंबर। यहाँ पर ये नहीं बोला है कैन नॉट, यहाँ पर बोला है कैन बी फॉर्म्ड, तो इसलिए यहाँ पर बनाया जा सकता है वो ए नंबर हो जाएगा। ये जो है इन सभी लेटरों में से यूज करके हम ये बना सकते हैं लेटर, ठीक है, बाकी सब में नहीं बन सकता है, तो इसलिए आंसर हमारा हो जाएगा ए नंबर। तो दोस्तों ये REASONING के 25 क्वेश्चन थे। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले हर वीडियो की। और अगर आपको कोई सुझाव देना है, कोई अगर आपकी क्वेरी है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।